नमस्कार आप सभी का स्वागत है मगट टीवी में मैं हूँ आपके शाथ अंकिता इस वक्त की एहम खबरों के जानक की नगरी गया में सिच्छा का अलक जगाने आए चानक के आईएस एकाडमी के प्रमुक सक्सिस गुरू एके मिश्रा सर गंतंतर भारत के निर्मान में शिक सक्सिस गुरू एक ही मिश्रा सर द्वारा सेमिनार का आयोजन किया गया इस सेमिनार में छात्रो के विचार को बढ़ावा देने और उन्हें प्रेरिंद करने के लिए एक मंच है सेमिनार के दौरान सक्सिस गुरू एक ही मिश्रा सर ने सिच्छा के महत्व को बताया और छा करते हुए कहा कि सिविल सेवा परिच्छा के पास करने के लिए केवल कड़ी महनत ही नहीं बल्कि स्मार्ट वोर्ट की भी आवशक्ता होती है चानक्या स्टाफना के स्टाफना में यहीं कलपना थी क्यों जो है एक पंचीत रहे हमारे शेथरों पर यहीं कारवे कि अप्चा में लगाता रुबन करता रहूं शामिदार करता रहूं कि अगरे के साल के अंदर पंदर स्टेट्स में चानक्या की सांटाइस्वा सेंटर अबस्ट किया है उसी क्वालिटी के साथ इसके लिए लोगों को देली जाना पड़ता था है अब यह कोशिच किया है कि आप वहीं जीडों आज आर्खट में तीक सेंटर है हमारे जारी वागराशी और दनवार में तुसिकर से पटना में तीक सेंटर होगे और गया में एक तेंटर आवा गया है तो जो बच्चे हैं इनको जली मेंसली स्कांव के लिए जाना कि आपका अधर के अपनी लिए और इस प्रोग्राम को चलाने के लिए बिहार में खास करकर कि डॉक्तर से जोड़े वे थे उनको वाद इस सुख से लिए पर छोड़कर आने को त्यार वहीं तो पटना डेवलप हुआ गया डेवलप हुआ और उसी तरह से हमारे प्रजर है अधि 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 यह लोग जार्खेट में तो आज आर्खेट में पुरा इस परकार की स्वेजा हम देवाए तो अच्छी लेडर सिप मिल रही है और बुझे उमीद है कि गया से आने बादे समय में बच्चों को दूर जाना नहीं पड़ेगा अपने से अधिस प्र चाहिए तो स्कार्टिंग में ही इतना भी इस ट्रक्ट उसका पर शीज परसेट एक्स्टा दिया गया है लोगों को तुरन को दस परसेट और भी एक्स्टा दिया गया है और जैसा कि डॉक्ति जो संजय मवार्दी एक गया से निखल कर गये उन्होंने दस रख्यों के नहीं से अप्याब कर सकते हैं उसका लाव उठाए और आखिर किसी कौट तो किसी कारण में वोगों से क्याव से बच्चित दनाती है कि परिसर के व्यम्चन सभागार में आज चानक्या आएस अकैडमी ने एक जागरूपता वियान चलाया है चुकि यहां इनका एक नया सेंटर स्थापित हुआ है तो मुझे आशा है कि हमारे कॉलेज को भी हमारे कॉलेज के बच्चों को इसका भरपूर फायदा मिलेगा और बच्चों के भविष्य के महार्पनिर्देशन में इनका सहयोग रहेगा बच्चे भी वहाद ही उपसुप हैं हमारे कॉलेज के पूरा सभागार धरा हुआ है 27 वी साखा के रूप में गया में ये साखा का उजाटन दो दिन पुर्व विनय कुमार सर ने किया और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी बात है चुकि मेरी प्रारभिक, सिक्षा, दिक्षा, जन्म, भूमी सब गया ही है और मैंने बहुत खुशिश करके चानक्या IAS Academy को यहाँ लाया है मेरी कोशिश ये है कि मैं चानक्या IAS Academy के माध्यम से गया के विद्यार्थियों को सिविल सेवा परिक्षा में सफलता दिला सकते हैं मददार साबित हो सकूँ और इसकी पूरी कोशिश भी जा रही है चानक्या IAS Academy के जितने सेंटर हैं सारे एक समान सबों में infrastructure भी एक समान सभी में उतने classroom, library, फलाना चिलन जो है वो सब एक समान होता है study material एक समान होता है magazine एक समान होता है teacher हमारे centralized दिली से आते हैं तो ये तमाम सारे चीज़ों के कारण चानक के IAS Academy के सभी गांचे से बहुत अच्छी संख्या में रिजल्ट्स निकलते हैं। उसी की कोशिश में चानक के IAS Academy को गया में मैं लाया हूँ और मेरी चुकी ये जन्म भूमी भी है। मैंने यहीं गया कॉलेज से अपने इंटर तक की पढ़ाई भी की है। तो मेरी कोशिश भी लगाता है। मेरी पूरी निस्था और पूरा आप कह सकते हैं कॉंसेंट्रेशन गया ब्रांच पर रहेगा। ऐसे मैं यूपी और बिहार को हेट करता हूँ लेकिन गया ब्रांच पर ज्यादा से ज्यादा समय देकर यहां के विद्यारतियों को ज्यादा से ज्यादा मोटिवेट कर अच्छे तरीके से गाइड कर उनको सिविल सेवा परिशाकवी तयारी के लिए पूरी तरह तयार कुछ वियायते भी चानक्या IAS Academy के Head Office से अपरूव कराई है उसमें पूरे फ्री स्टक्चर में जो ही चानक्या IAS Academy का फ्री स्टक्या है उसमें 25% स्कॉलर्सिप सभी विद्यातियों के लिए यहां पर मैंने अविलेबल कराया है इसके साथ-साथ महिला चात्रों के लिए ल सकते हैं कि स्कॉलर्सिप दिलाना तो मैं इसके लिए सक्सेस गुरू एके मिश्रासर जो हमारे CMD है उनको धन्यवार भी देता हूं तो ने मेरे इस प्रार्थना को स्विकार किया और गया की विल्द्यार्थियों के लिए यह विवस्ता दी है तो अब मेरी कोशिश है अब असल परिक्षा सुरू हुई सारी चीजें कर दी गई भी ब्रांच नहीं था ब्रांच ओपन हो गया अब पढ़ाई शुरू होने वाली है असल परिक्षा आप सुरू होती है कि अब इसको result में कैसे convert किया जाए ज्यादा से ज्यादा result कैसे दिया जाए तो आप सबों की सु केंड़ी के गया से इंड़ा से भी कुछ अच्छे रिजर्ट देखेंगे धर्ड़ी धर्ड़ी